जय हिंद फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Dwiz Concepts में। हम पढ़ रहे थे इतिहास हमारे अतीत, जिसमें हम सिक्स क्लास की NCERT को पूरा कर चुके हैं और अब हम सेवेंथ क्लास की NCERT को पढ़ रहे हैं, जिसमें पहला चैप्टर आपने पढ़ लिया। अब अध्याय दो की तरफ हम चलते हैं। पहले चैप्टर में आपको मैंने बताया कि सब कुछ इंट्रोडक्शन था, लेकिन अब चैप्टर एक एक करके आगे बढ़ेंगे। तो आपका जो ये दूसरा नंबर का चैप्टर है उसको देख लीजिए, राजा और उनके राज्य, जिसमें आप देख लीजिए कि ये आपकी ही किताब का चैप्टर है। देखिए, राजा और उनके राज्य। तो हम इसे पढ़ना शुरू करते हैं। तो आपने देखा कि ये आपके ही अध्याय है। हम मध्यकालीन इतिहास पढ़ रहे हैं, जिसमें आप लगभग हजार सालों के इतिहास को पढ़ेंगे। और जैसा कि हमने आपसे पहले ही कहा था कि जितना आपके इस चैप्टर में दिया हुआ है हम अपनी सीमा को उतना ही सीमित करके पढ़ाएंगे। और जब आपकी ट्वेल्थ क्लास की NCERT आपके पास आएगी तो उसमें इन्हीं चीज़ों को और विस्तार से पढ़ाया जाएगा, तो आप वो उन सारे टर्म्स को तब वहाँ समझ लीजिएगा। तो इसीलिए हम अपनी सीमा को पूरी तरीके से ये समझेंगे कि हमें सेवेंथ क्लास की NCERT पढ़नी है। हो सकता है बहुत से बच्चे इसमें सेवेंथ क्लास के हों, तो उन्हें ऐसा ना लगे कि उन्हें ज़्यादा पढ़ाया जा रहा है। तो चलिए चलते हैं राजा और उनके राज्य, चलते हैं अपने चैप्टर की तरफ। नए राजवंशों का उदय। तो देखते हैं इसमें कौन-कौन से टॉपिक हैं। नए, पहले तो कुछ बता देते हैं मोटा-मोटा कि क्या-क्या आपको बताया जाएगा आज। तो पहले तो जो नए राजवंश हैं कुछ, उनका उदय हो रहा है, ये आप समझिए। और फिर है कि इन्हीं राज्यों का जो ये तरीके के नए राज्य हैं, इनका प्रशासन कैसे चल रहा है, इन्हीं राज्यों के बारे में बात होगी कि इनका प्रशासन कैसे चल रहा है। अब बारी है ये बताने की कि कुछ तो प्रशस्तियां हैं और भूमि अनुदान, ये क्या है? और अब बारी आ रही है कि इन जो नए प्रशासन, एक नए तरीके के राज्य जो पैदा हुए हैं, ये धन के लिए युद्ध करते हैं। तो अब एक एक पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम ये समझेंगे कि ये जो आपको दिखेगा कि मध्यकाल में हमने आपको पहले ही बताया था कि प्राचीन काल में ही गुप्त काल जब आता है तभी से आपको ये दिखना शुरू हो जाता है कि जो राजा हैं उनका कद फिर से थोड़ा नीचे हो जाएगा, सिंहासन नीचे हो जाएगा, वो ताकत उनमें नहीं रह जाएगी जैसा कि मौर्य काल में थी। तो अब उनको और अपने सामंतों का, सरदारों का समर्थन लेने के लिए क्या करना होगा, उनको अपने दरबार में बैठाना होगा और उनसे सहायता लेनी पड़ेगी। तो जब तक कि राजा ताकतवर थे तब तक उसमें उन सामंतों को क्या करना था, भेंट उन्हें देनी है अपने यहाँ से और राजस्व इकट्ठा करके देना है, और कभी-कभी ज़रूरत पड़े तो उन अपने यहाँ सेना रखनी है और उसको राजा को देना है समय-समय पर, ताकि युद्ध किया जा सके। लेकिन जैसे ही राजाओं की ताकत कमज़ोर हो जाती थी तो ये सामंत अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर देते थे। तो इसी क्रम में नए-नए राज्यों का उदय हुआ। जैसे कि आप देखेंगे, अब बात यहाँ पर राष्ट्रकूटों की हो रही है। आपके इस चैप्टर में उनका जस्ट नाम दिया हुआ है, तो आप भी बहुत ज़्यादा उनके विषय में नहीं बताया है तो हम भी नहीं बताएंगे। इसमें क्या है, राष्ट्रकूटों के बारे में बताया गया है कि इन राज्यों का वो भी एक प्रकार से उदाहरण है। जैसे कि वो, जब मैंने आपको सिक्स क्लास के NCERT में ही बताया था कि जब मौर्य एम्परर यानी कि मौर्य काल का जब पतन हो जाता है तो उनकी आप कहें कि खंडहर पे कुछ राज्य अपने आप जन्म ले लेते हैं, जिसमें कि जो दक्कन का क्षेत्र था, <clears throat> जो दक्षिण भारत का, आप मैप में देखिए, मैप में आपकी ही चैप्टर का मैप है, ये देखिए यहाँ, ये देखिए राष्ट्रकूट, ये राष्ट्रकूट। जब एम्पायर खत्म हो जाता है मौर्यन, तो क्या है कि यहाँ पर उनके जो कुछ हिंदू, आप उनको उनका उत्तराधिकारी कह लीजिए कि, या फिर आप ये कह लीजिए कि उनके बाद कुछ लोगों ने वहाँ शासन किया जो कि हिंदू कहते थे खुद को, सातवाहन, कण्व, शुंग, फिर उनके यहाँ उनका शासन चलता रहा। फिर उनके खंडहर पे चालुक्य, चालुक्यों का राज वहां पर शुरू हुआ। लेकिन चालुक्यों के यहाँ ही राष्ट्रकूट उनके सामंत हुआ करते थे। कहने का मतलब है कि मुख्य राजा चालुक्य और उनके दरबार में ये राष्ट्रकूट बैठते थे और धीरे धीरे ये ताकतवर हो गए। फिर उसके बाद जैसे ही चालुक्य लोग कमजोर पड़े, राष्ट्रकूटों ने उन्हें अपदस्थ कर दिया और उनकी जगह खुद बैठ गए, या आप कहो कि खुद को स्वतंत्र कर लिया राष्ट्रकूटों ने। ठीक वैसे ही कि जैसे जो सबऑर्डिनेट है अगर उसके पास ज़्यादा ताकत आ जाएगी तो वो अपने जो सीनियर है उसको कह सकता है कि भाई हम तुम्हारे लिए काम नहीं करेंगे, हम से, सेना नहीं भेजेंगे, हम भेंट नहीं देंगे आपको, आप कुछ नहीं देंगे। तो जब ये सब चीज़ें वो देना बंद कर देंगे तो वो अपने आप ही कमज़ोर हो जाता है जिसको भेंट दी जाती है। लेकिन अब राष्ट्रकूटों का एक तरीके से वर्चस्व हो गया और उनका नए राज्यों के रूप में उदय होता है। राष्ट्रकूट एक बताया गया है, एक तो वो जो कि सामंत थे ऐसा कहा जा रहा है, और किस टाइप के थे ये आप इनको देख लीजिए। राष्ट्रकूट है, पाल है और इधर आपको गुर्जर और प्रतिहार दिखाई देंगे। अब चलते हैं फिर से वापस जहां हम इनकी बात कर रहे थे, तो यहां लिख लीजिए राष्ट्रकूट, एक तो ये हो गए, एक टाइप के ये है, और दूसरा कुछ तो ऐसे हैं कि जो जन्म से वो शासक नहीं है लेकिन कर्म से योद्धा है, तो उनको अब क्या चाहिए कि धर्म का सहारा चाहिए। जिसको भी ताकत चाहिए थी या जिसको सामाजिक प्रतिष्ठा चाहिए थी वो हमेशा से पुरोहित वर्ग का या धर्म का सहारा लेता था, यज्ञों का सहारा लेता था, जिसके माध्यम से उन्हें योद्धा या क्षत्रिय वर्ग में आप कहो कि शासक वर्ग में उन्हें शामिल किया जाता था। जिसमें आप देखेंगे कि कदम्ब है, गुर्जर, प्रतिहार, ये लोग, ये गुर्जर प्रतिहार तो खुद को ब्राह्मण कहते थे, लेकिन इनके जो कर्म थे वो योद्धाओं वाले थे, लड़ाई जगह मतलब लड़ना इनको पसंद था, तो इसके लिए इन्होंने हिरण्यगर्भ नामक के यज्ञ वगैरह ये लोग करते थे, जिससे क्या होता था कि इन्हें सामाजिक रूप से एक दिलाया जाता था कि सहमति की आप ये आपके राजा हैं, ऐसा यज्ञों के माध्यम से किया जाता था। जिसमें कदम्ब आप देखेंगे कदम्ब के का शासक है और गुर्जर और प्रतिहार है, तो एक तरह की तरह के ये नए राजवंश हो गए। एक तो आपने देखा राष्ट्रकूटों को, जो आप देख रहे हैं कि वो उनके सामंत है, उनके दरबार में बैठते हैं, और दूसरा आप देखेंगे गुर्जर और प्रतिहारों को, जो कि लड़ना जानते हैं, योद्धा प्रवृत्ति के हैं और उनको भी आने वाले टाइम में अपने राजवंशों को ताकत बनाना है, अपने राज्य को ताकत देनी है, तो वो भी सामाजिक सहमति के हिसाब से वो भी एक अपने रा, नए राजवंशों के उदय में, उस दौड़ में वो भी हिस्सा ले लेते हैं। तो आप देखेंगे किस प्रकार से इस समय पर नए नए राजवंशों का जन्म हो रहा है और फिर यही लोग आपस में भी लड़ते हैं जगह के लिए, क्योंकि जब सामंतों की संख्या इतनी ज़्यादा हो गई थी, आप सोच कर देखिए कि जब मौर्य काल चल रहा था तो उस वक्त एक पूरे के पूरे भारतीय उपमहाद्वीप पे सम्राट अशोक का शासन चल रहा था, क्योंकि वही अंतिम राजा जिनके समय पर मौर्य काल में पूरे उपमहाद्वीप पर शासन रहा। फिर आगे आप देखेंगे हर्षवर्धन ने ऐसा किया कि उत्तरी गंगा यमुना दोआब में उनका पूरा शासन था। फिर आप देखेंगे कि समुद्रगुप्त ने, समुद्रगुप्त के भी समय में काफी ऐसा था कि लगभग पूरे भारतीय उपमहाद्वीप पे उनका राज्य था, सत्ता केंद्रीकृत थी। लेकिन आने वाले समय में अगर राजा को का को ताकत बनानी है तो इन सामंतों का सहारा लेना पड़ता था और यही सामंत आगे चलकर छोटे-छोटे राज्यों में विभाजित हो गए। तो आपने देखा कि नए राजवंशों में एक तो राष्ट्रकूट आ गए, दूसरा ये आप लिखिए सामंत, ठीक, और दूसरे गुर्जर प्रतिहार, ये लोग गुर्जर हैं, प्रतिहार हैं, कदम्ब हैं, इन लोगों ने क्या किया, अनुष्ठान किए, ठीक है। इनके माध्यम से देखेंगे आप कि कैसे मयूर शर्मन जो कदम्ब राजा है वो हिरण्यगर्भ नामक यज्ञ करते। हिरण्यगर्भ का मतलब होता है कि सोने का गर्भ। तो ऐसे क्या होता है कि अब उनको ये समझ आ गया कि हम मतलब अब राजाओं की श्रेणी में हम भी आ गए हैं, शासकों की श्रेणी में हमारा भी नाम लिया जाएगा। तो आपने देखा कि नए राजवंश किस तरीके से पैदा हो गए। अब बारी आती है प्रशासन की कि इन्हीं का प्रशासन कैसे चलेगा, ठीक है। तो चलिए अब हम प्रशासन को देख लेते हैं। प्रशासन तो पहले तो ये है कि ये लोग उपाधियां धारण करते थे।
जैसे आप देखोगे महाराजा धीराज, ठीक, इतने बड़े बड़ी जो उपाधियां होती थी ये लोग धारण करते थे। और उपाधियां धारण कर ली तो इसका मतलब कि सामंतों में श्रेष्ठ हो गए, राजाओं में अधिराज हो गए। तो इससे क्या होता था कि इन्हें लगता था कि हम सबसे श्रेष्ठ हैं और उपाधि के माध्यम से पूरे समाज में भी ये समाचार एक तरीके से फैल जाता था कि ये श्रेष्ठ हैं और सभी सामंतों में भी स्वयं को श्रेष्ठ बताने के लिए इस तरह की भारी भरकम उपाधियां धारण की जाती थी। अब और क्या होता था प्रशासन में? दूसरी बात, उपाधियां और वंशानुगत। देखेंगे कि उपाधियों में त्रिभु त्रिभुवन कीर्ति इस टाइप की, महाराजा धीराज, ये देखा आपने। अब वंशानुगत का क्या मतलब है कि यही सामंत, अगर राजा का बेटा राजा, ये वाला कंसेप्ट चलता था कि अगर वो सामंत है तो उनके बेटे भी सामंत होंगे, ये भी बात थी। तो इससे धीरे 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 अब ये लोग क्या करते थे कि इनके अंडर में ही कुछ भूमि भी होती थी जिसका, जिससे ये लोग राजस्व लेते थे या जिसके जिसी, जिसका प्रयोग करके ये अपना काम चलाते थे। लेकिन उसमें सुधार का कार्य इन लोगों ने धीरे धीरे छोड़ दिया। तो अंततः जो शोषण होता था वो किसान का होना शुरू हो गया आने वाले समय में, ठीक है। तो अब इससे क्या हुआ कि देखा आपने प्रशासन में वंशानुगत हो गई, उपाधियां दी जा रही हैं। अब और दूसरी क्या बात थी कि सत्ता की साझेदारी, इसमें क्या है, सत्ता की साझेदारी होगी। साझेदारी किसमें होती है? जो मुख्य राजा हैं, जो मुख्य सामंत हैं, उनके और लोगों से संबंध कौन से, जो कि उस समाज में जिनका वर्चस्व हो, जैसे कि सबसे बड़ा ताकतवर कोई व्यापारी हो, पुरोहित वर्ग हो, इनसे और इतने बड़े बड़े लोगों से उनका संबंध हो जाता था। तो एक पूरा क्रम बन जाता था कि कैसे एक सत, एक ही सत्ता है लेकिन उसको उपभोग करने वाले इतने सारे लोग हो जाते थे। और ये सभी मिलकर के जो छोटे व्यापारी होते थे, जो किसान होते थे, उनसे राजस्व इकट्ठा करते थे। आपको बात समझ में आ गई हम क्या कह रहे हैं? उनके वो एक तरीके की एक ही सत्ता है लेकिन उसके साझेदार बहुत हो गए और उन सब का पालन पोषण एक ही लोगों से होता था और वो होते थे छोटे किसान होते थे और व्यापारी होते थे, मजदूर वर्ग होता था, ये सारे कर देते थे, राजस्व देते थे और इन्हीं का ये सभी लोग उपभोग करते थे। यह बात आपने समझ ली प्रशासन। देखिए ये सारी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं, कुछ भी अलग-अलग नहीं चल रहा है। प्रशासन में पहले उपाधि हो गई, फिर वंशानुगत हो गए, अब सत्ता की साझेदारी भी हो रही है। दूसरा, और ये जो धन इकट्ठा होता था, इससे जो भी इससे धन पाते थे वो लोग, धन है उसका प्रयोग मंदिर बनाने में करते थे ज्यादातर, क्योंकि मंदिर क्या है, एक प्रकार का मंदिर प्रतीक हो गया राजा की ताकत का। जैसे कि आप उदाहरण स्वरूप में देखेंगे कि शाहजहां ने ताजमहल बनवाया, तो हम सभी ताजमहल देखने आज भी जाते हैं। उस वक्त सबको लगा होगा कि कितना ताकतवर और कितना अमीर संपत्ति वाला होगा वो शहंशाह जिसने इतना खूबसूरत और कितना कीमती ता, ताजमहल बनवा दिया। आप देखेंगे चोलों में राज राजेश्वर मंदिर को आप देखेंगे कितना भव्य मंदिर बनाया गया। तो इस प्रकार के मंदिर ये छोटे छोटे सामंत जो कि जिस जिस क्षेत्र के होते थे, जैसे कि राष्ट्रकूटों ने अलग मंदिर बनवाए, गुर्जर प्रतिहारों ने अपने अलग मंदिर बनवाए, तो उनका जो मुख्य देवता होता था वो और जो मुख्य शासक होता था वो उनके बीच में उनके नाम में एक तरीके की सिमिलैरिटी हुआ करती थी और ये सारा धन वो मंदिरों को बनाने में खर्च कर देते थे लगभग। और इनका प्रयोग वो सेना में भी करते थे, युद्ध में भी करते थे। ठीक, ये बात आ गई। और सबसे बड़ी बात, इसी से थोड़ा सा जन कल्याण का भी कार्य करते थे। अब अगर ये मंदिर को निर्माण किया जा रहा है तो बड़ी मात्रा में रोजगार भी तो पैदा होंगे, ये भी तो आप समझिए कि वो उनको बनाया जाएगा, उसको बनाने के लिए और लोग मजदूर बुलाए जाएंगे, फिर उस मंदिर के हिसाब से उसके चारों तरफ एक अर्थव्यवस्था का अपने आप से जन्म हो जाता है कि जो भी आवश्यकता हो मंदिर की उसके लिए एक पूरा का पूरा आप सेटअप पूरा बैठ जाता है। आप देखेंगे कि वो एक प्रकार से मंदिर नगर के नाम से प्रसिद्ध हो गए। ठीक है, आप देखेंगे जैसे हमारा काशी है, वहाँ काशी विश्वनाथ मंदिर है। आप मदुरई को देखेंगे, भले ही वहाँ पर और भी चीज़ें होती, मदुरई में आप कपड़ों का भी व्यापार होता है, वो कपड़ों के लिए भी प्रसिद्ध है, लेकिन मुख्यतः मीनाक्षी मंदिर है, उसके आसपास आप देखेंगे पूरा एक मंदिर का निर्माण के हिसाब से या मंदिर का एक डेकोरम बन जाता है कि किस तरीके का वहाँ का आर्थिक स्थिति होगी। ठीक है, तो अब आपने देख लिया, अब चलते हैं आगे। ये तो हो गए नए राजवंशों को आपने समझा। अब है धन के लिए युद्ध।
ठीक, धन के लिए युद्ध। अब इसमें आप देखिए, सबसे पहले तो कुछ युद्ध है। एक तो है सिर्फ नाम का वर्णन है आपके यहाँ, ठीक, गंगा यमुना जो दोआब है उसमें एक स्थान है कन्नौज। कन्नौज, कन्नौज का नाम आप पहले भी सुन चुके हैं। आपको हमने प्राचीन काल के इतिहास में सिक्स क्लास में बताया था कि कन्नौज जो कि पहले क्या था, सत्ता का केंद्र था हर्षवर्धन के समय का। उनको हमने आपको कहा था कि थानेश्वर और कन्नौज उन्होंने संयुक्त शासन किया। क्यों? क्योंकि कन्नौज में उनकी बहन और बहनोई शासन किया करते थे, लेकिन उनके बहनोई की जब हत्या हो गई, पाल राजाओं ने हत्या कर दी बंगाल के, तो उन्होंने क्या किया कि उसको अपने अंडर कर लिया कन्नौज को। तो फिर इससे कन्नौज पर शासन उन्होंने संभाला। तो कन्नौज सत्ता के केंद्र में आ गया। और वो कैसे आ गया, क्यों आपने सोचा कि क्यों कन्नौज ही, जैसे कि हमने आपको सिक्स क्लास से बताया था कि क्यों मगध, क्यों पाटलिपुत्र में ऐसा क्या खास था, तो ऐसे ही क्यों कन्नौज। इसकी सामरिक स्थिति यह है कि ये गंगा और यमुना दोनों नदियों के लगभग संगम पर है। संगम तो मैं नहीं बोलूंगी, बट पूरा एक क्षेत्र कन्नौज का ऐसा जाता है कि जहां से नदी का जलमार्ग व्यापार के लिए पहुंच सकता है। और हमने आपको इसके पहले ही बताया था कि चार ऐसे कौन से व्यापारिक मार्ग हैं, उन्हीं मार्गों में ये मिल जाता था। यानी कि बंगाल से लेकर के आप उत्तरापथ की तरफ कन्नौज का पूरा मूवमेंट होता था। इसीलिए कन्नौज को लेकर के लगभग 200 वर्षों तक त्रिपक्षीय संघर्ष होते रहे, जिसमें नाम आप देखेंगे, जैसे ये बात मुख्यतः धन को ही बात आप समझिएगा, त्रिपक्षीय संघर्ष, ठीक है। इसमें कौन कौन लोग थे? तीन लोग, गुर्जर, गुर्जर प्रतिहार, पाल और राष्ट्रकूट। इनका आपस में लड़ाई होती थी कन्नौज को लेकर के, कभी किसी के पक्ष में कन्नौज आता था, कभी किसी के पक्ष में। तो इसको लेकर एक लंबे समय तक कन्नौज के लिए झगड़ा होता रहा। और दूसरा ऐसा क्या है, दूसरा है आपका जब बारी आती है गजनी, गजनी की।